हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग जान रहे हैं, दरोगा भर्ती को लेकर के लगातार आप लोग प्रयासरत हैं कि इसका नोटिफिकेशन आ जाए आ जाए आ जाए। आप लोग लगातार ट्विटर अभियान चला रहे हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, जाके विपक्ष के नेताओं से मिल रहे हैं, यहाँ तक कि डीजी से भी मिलने का प्रयास किए, बट कहीं भी कोई सफलता आपको मिलती नज़र नहीं आई। आप लोग लगातार कोशिश किए कि सितंबर में नोटिफिकेशन आ जाए, अक्टूबर नोटिफिकेशन आ जाए, नवंबर नोटिफिकेशन, दिसंबर में नोटिफिकेशन आ जाए, बट अभी तक ऐसा कुछ नहीं दिखा। आप लोग को ये भी मालूम होगा, अगस्त या सितंबर में न्यूज़पेपर में आया था कि जब डीजी ने बोला था अपने इंटरव्यू में कि मैं सितंबर में नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन निकालूंगा इसका, और उसके बाद क्या होगा आपका दिसंबर में एग्ज़ाम करा के मार्च तक ज्वाइनिंग वगैरह करा दिया जाएगा। तो मैं आपको पहले बोला था फ्रेंड्स कि ये क्या होता है, इन लोग के इंटरव्यू वगैरह कोई खास मतलब नहीं होता है, ये लोग बस अपना बचाव के लिए ऐसा बोल देते हैं, ठीक है। लेकिन क्या होता है, कभी-कभी बातें सही भी हो जाती हैं, इसलिए मैं कहता हूँ कि आप लोग प्रिपरेशन करते रहें, बट मैक्सिमम टाइम क्या होता है, इन लोगों की बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप खुद जानते हैं ये क्या करते हैं कि मीडिया से बचने के लिए अपना कुछ भी बोल देते हैं। मैं जब लगातार आपसे बोल रहा था कि वैकेंसी इस साल नहीं आने वाली है, तो मैक्सिमम लोगों ने मुझे गाली दिया, बट ऐसे लोग कभी किसी एग्जाम में सक्सेस नहीं हो पाएंगे, क्योंकि जो अच्छे कैंडिडेट होते हैं फ्रेंड्स, वो उनका बिहेवियर अच्छा होता है, वो कभी किसी गाली वगैरह नहीं देते हैं, उसके बातों को समझते हैं, तथ्यों को समझते हैं, लॉजिक को समझते हैं, तब बोलते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आप लोग लगातार प्रयासरत रहें। कल मैं आपको एक न्यूज़ देने वाला था, मैं बोला था कि मतलब एक मीटिंग होने वाली है लखनऊ में कि कैंडिडेट्स वगैरह जा रहे हैं मीडिया पर्सन के साथ, वहाँ पे डीजी से मिलेंगे और राजकुमार विश्वकर्मा जी से, तो वहाँ बातें होंगी, तो उसके बाद मैं अपडेट दूंगा। तो फ्रेंड्स, कल मुझे टाइम नहीं मिल पाया, मैं थोड़ा बिजी था, तो मैं कोई अपडेट नहीं दिया। लेकिन अब आज मैं अपडेट दे रहा हूँ फ्रेंड्स। तो अपडेट ये है फ्रेंड्स, अभी आप भूल जाए भर्ती, जैसा कि मैं पहले से ही बोल रहा था, मुझे फिर ये लगा हो सकता है मीटिंग में कुछ निकल जाए रिजल्ट, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं फ्रेंड्स। आपको मालूम होगा बीच में ये भी न्यूज़ आया था कि अभी इसको ये कारण देकर रोका जा रहा है कि जो पुरानी भर्ती दो हज़ार सोलह वाली फंसी हुई है उसके कोर्ट केस को लेकर के लोग परेशान हैं कि अब नियमावली कंफर्म नहीं हो पा रही है कि कौन सी नियमावली बनाई जाए, तो उसको लेकर के लोग कंफ्यूज हैं, इसलिए बोल रहे हैं अभी इसको नहीं निकालेंगे, क्योंकि अगर ये निकलेगी तो ये भी फंस जाएगी कोर्ट केस के चक्कर में। तो ये लोग बार बार यही एक बहाना करते हैं फ्रेंड्स कि हम कोर्ट केस से बचना चाहते हैं, इसलिए किसी भी भर्ती में इतना टाइम लग रहा है। आप यूपी ट्रिपल एस सी को देखेंगे तो वहाँ भी यही लॉजिक लोग देते हैं, ठीक है। तो मैं कल का बात बता दूं फ्रेंड्स, कल क्या हुआ है, कल ये लोग गए हैं, जो कैंडिडेट्स लोग थे, चार पाँच लोग दस लोग जितने भी लोग थे, गए मीडिया पर्सन के साथ, बट जो डीजी वहाँ के हैं लखनऊ में जो बैठते हैं और राजकुमार विश्वकर्मा जी, वो इन लोग से नहीं मिले, ठीक है। उन्होंने ये बहाना कर लिया कि अभी हम क्या है कि अभी फायरमैन जो जेल वार्डर पेपर हुआ है उसमें हम बिज़ी हैं, उसको पैक कराने में और भेजने में हम व्यस्त हैं, अभी हम नहीं मिल सकते हैं, उन्होंने ये रीज़न दे दिया फ्रेंड्स, ठीक है। और उसके बाद बोले कि हम कभी भी फिर से मीटिंग कर लें एक दो दिन बाद, लेकिन वो कब करेंगे उसकी कोई गारंटी नहीं है।
ठीक है, तो ये लोग क्या है मतलब बस बचने का एक तरीका ढूंढ रहे हैं और अभी एक बचने का और नया तरीका ढूंढ लिए हैं ताकि वैकेंसी अभी ना आ पाए। तरीका ये है फ्रेंड्स कि अब लोग बोल रहे हैं कि तीन हज़ार पद और बढ़ाए जाएंगे, लगभग चौंतीस सौ कुछ पद है जो टोटल प्लाटून कमांडर के होंगे, यानी पीएससी से रिलेटेड होगा, ना कि नागरिक पुलिस से होगा। ठीक है, तो अब उसके पीछे लोग पड़े रहेंगे। अब इसका बहाना करेंगे कि ये रीज़न देंगे कि अब इसमें रिजर्वेशन वगैरह फॉलो कराने के लिए टाइम लगेगा, ये वो कि कैसे ई डब्ल्यू एस को कितना सीट इसमें दिया जाए, यू आर को कितना दिया जाए, ओ बी सी को कितना दिया जाए, क्योंकि आपको मालूम होगा अभी तक कई वैकेंसी में यही रीज़न आया है कि रिजर्वेशन फॉलो नहीं कराया जा पा रहा है। जबकि रिजर्वेशन तो फर्स्ट टाइम लग नहीं रहा है, रिजर्वेशन बहुत पहले से चल रहा है फ्रेंड्स, हमेशा रिजर्वेशन चलता रहा है भर्तियों में। तो इन लोग को पता नहीं कि रिजर्वेशन का इशू है कि रिजर्वेशन के नाम पे लोग भर्ती लेट कर रहे हैं। तो अब यहाँ फिर से लेट करने वाले हैं। तो अब लगता है कि अब जनवरी में भी कोई उम्मीद नहीं है कि नोटिफिकेशन आने वाला है। ठीक है, मैं तो आपसे पहले भी लगातार बोलता रहा कि अभी कोई उम्मीद नहीं दिख रहा है, बट जनवरी में एक्सपेक्ट किया था, मैं सोचा कि कल की मीटिंग में कुछ रिजल्ट निकल जाएगा सामने, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं। उन्होंने मिलने से साफ साफ मना कर दिया और फिर अब एक नया लॉलीपॉप दे दिया गया है कि वैकेंसी बढ़ रही है, यानी कि लगभग बारह हज़ार होने वाली है। अब इसकी कितनी सच्चाई है ये तो नोटिफिकेशन आने के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि आपको मालूम है इसका वैकेंसी क्या कई बार बढ़ा कई बार घटा। ऐसा लेखपाल वैकेंसी को भी लेकर हुआ था, कभी लोग सात हज़ार बताते हैं, कभी दस हज़ार बताते हैं, कभी तेरह हज़ार बताते हैं, तो ऐसे घटता बढ़ता रहता है। ये बस क्या होता है, न्यूज़पेपर में आप लोग को लॉलीपॉप दिया जाता है कि हाँ आप लोग परेशान ना हो, आप लोग घर बैठे रहें, बस ये लोग ऐसा ही करते हैं। और वैसे ही फ्रेंड्स आपको धरना प्रदर्शन करने से कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला है, क्योंकि कोई आपकी बात सुनने वाला नहीं है, सिंपल सी बात है। क्योंकि पॉलिटिशियंस जानते हैं उन्हें वोट चाहिए, वोट तो कहीं ना कहीं से मिल ही जाएगा और आप लोग परेशान होते रहेंगे। अभी आप देख रहे हैं दरोगा भर्ती दो हज़ार सोलह में आई थी, चार साल हो गए उसके बाद कोई भर्ती नहीं आई है, अभी पुराने वालों का ही भर्ती फंसा हुआ है। तो आप सोच सकते हैं ये लोग किस हद तक फंसा सकते हैं, ये नेता लोग किस हद तक गिर सकते हैं, आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये जानते हैं वोट तो हमें मिलना ही मिलना है, चाहे हम कुछ भी कर डालेंगे। चार साल बाद दरोगा की एक भी भर्ती नहीं आई। अदर हम बात करें केवल पुलिस कांस्टेबल की दो भर्तियां आई हैं उसके बाद, और उसके बाद क्या है अदर डिपार्टमेंट में आई नहीं, लेखपाल की भर्ती आई नहीं चार साल से, और भी वीडियो की भर्ती एक आई अभी तक कंप्लीट नहीं हुई। तो ऐसा प्रोसेस चल रहा है फ्रेंड्स यूपी में, आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं क्या होने वाला है। भर्तियां तो आएंगी फ्रेंड्स, मैं बार बार कह रहा हूं, बट अभी नहीं आएंगी। ये दो हज़ार इक्कीस के स्टार्टिंग से मतलब कि कुछ भर्ती आना स्टार्ट हो जाएंगी, लेकिन अभी आप जानते हैं क्या इशू चल रहा है, हर जगह कुछ ना कुछ लोग रोड अटका दे रहे हैं। यूपी ट्रिपल एस में भी यही प्रॉब्लम चल रहा है कि आ, उसमें रिजर्वेशन फॉलो नहीं कराया जा पा रहा है, कि बहुत सारे अध्याचन आए हैं जिनको वापस भेज दिया गया है रिजर्वेशन के कारण। तो फ्रेंड्स ऐसे ऐसे प्रॉब्लम चल रहे हैं। मैं यूपी ट्रिपल एस का एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि यूपी ट्रिपल एस में क्या होने वाला है, क्या हो रहा है। अभी आपको मालूम होगा, अभी एक न्यूज़ आप सुने होंगे कि सरकार ने फिर नियमावली बदल दी उत्तर प्रदेश भर्तियों को लेकर के, तो उसका मैं अलग से अपडेट दूंगा कि उसमें अब क्या होने वाला है। बट होना कुछ नहीं, रियलिटी यही है, होना जो था वो हो चुका है, मतलब कि वैकेंसी अभी तक नहीं है, आगे भी नहीं आएगी। बस आगे का इलेक्शन टाइम कुछ वैकेंसी आएंगी आपको फंसाने के लिए, ताकि आप वोट बैंक बन सकें इन नेताओं के, और कुछ नहीं होता है। अब ये उम्मीद किया जा सकता है फ्रेंड्स कि आपका जो ये वैकेंसी है यानी एसआई का जो नोटिफिकेशन है हो सकता है मार्च तक आ जाए। इससे पहले तो उम्मीद, उम्मीद नहीं दिखता है, क्योंकि अब तीन हज़ार भर्ती के पीछे ये लोग कितना पापड़ बेलवाएंगे आपसे आप खुद सोच सकते हैं। ये कहेंगे इसमें ये हो गया, इसमें वो हो गया, तो ऐसा ऐसा होगा। अगर प्रस्ताव को ना मंजूरी मिलता है तो फिर हो सकता है जल्दी लोग नोटिफिकेशन निकाल भी सकते हैं। बट अब उम्मीद कम ही दिखता है, क्योंकि अब एक लॉलीपॉप दिख गया, कैंडिडेट भी चाहेंगे कि पद बढ़ जाए ताकि हमारी अपॉर्चुनिटी ज़्यादा बढ़ जाए। तो इससे क्या होगा, इससे और लेट, लेट लतीफ़ी बढ़ेगा और आप परेशान होते रहेंगे, कई लोग का एज ओवर हो जाएगा और फिर कई लोग अप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो ऐसा हो जाएगा कि बेरोजगार के बेरोजगार ही रह जाएंगे।
बट उम्मीद ये भी है कि जैसा कि पिछले कांस्टेबल भर्ती में दो हज़ार अठारह वाले में कि इलाहाबाद हाई कोर्ट से एक साल का रिलैक्सेशन मिला था, तो वैसे एसआई में भी मिल सकता है अगर कोई कोर्ट जाएगा तो। मैं फिर कहूँगा, मैं किसी कोर्ट ज़बरदस्ती नहीं भेज रहा हूँ, कुछ लोग कहेंगे भर्ती फंसाने भेज रहा है। तो फ्रेंड्स, मेरा मकसद भर्ती फंसाना नहीं है, मेरा मकसद ये है कि दो हज़ार सोलह में भर्ती आई थी, उसके बाद पाँच साल बीत जाएंगे तो ये कैंडिडेट कहाँ जाएंगे जिनका इस पाँच साल में एज ओवर हो जा रहा है। उन्हें भी मौका एक बार मिलना ही चाहिए हर हाल में कि आखिर उनकी क्या गुनाह है कि उनके टाइम भर्ती नहीं आई, ठीक है। तो उन्हें भी मौका एक बार ज़रूर मिलना चाहिए ताकि वो भी अप्लाई कर सके, एग्ज़ाम दे सकें और नौकरी पा सके। अगर उसके लिए एलिजिबल हैं तो एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सकते हैं, अगर फिजिकल क्लियर कर सकते हैं, मेडिकल क्लियर कर सकते हैं, तो उन्हें भी नौकरी पाने का हक है, उन्हें भी नौकरी पाने का अधिकार है। तो फ्रेंड्स, एज रिलैक्सेशन के लिए यही रास्ता है कि आप कोर्ट जाएं, वहां से इस पर डिमांड करें और पुराना कोर्ट केस दिखाएं, कोर्ट रिजल्ट दिखाएं कि यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती में ऐसा हो चुका है आप ही के आदेश के अनुसार, तो यहाँ भी होना चाहिए और हमें एक बार मौका मिलना चाहिए। अदरवाइज़ क्या होगा, आपको मौका नहीं मिलेगा, आपका एसआई बनने का सपना टूट जाएगा हमेशा के लिए, फिर कांस्टेबल ही बन पाएंगे। तो फ्रेंड्स, अभी बस इतना ही अपडेट था, बाकी मैं आगे अपडेट दूंगा कि आज क्या क्या न्यूज़ आया, फिर यूपी ट्रिपल से एक अलग न्यूज़ दूंगा, वहाँ से क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है उस पर मैं एक न्यूज़ देने वाला हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।